Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, girls top, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सिक्स के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने थ्री फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेने। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतारने के बाद देखिए नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। अब नेक्स्ट हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया, तो एक फंदा सीधा, छह फंदों में हमारा पैटर्न आएगा। एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट हमने पांच फंदे बिना बुने उतार लेने, दो, तीन, चार, पाँच। अब नेक्स्ट हमने इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। धागा ऐसे पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, पांच फंदे हम बिना बुने उतारेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए, अब नेक्स्ट हमने इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, पांच फंदे हम बिना बुने उतारेंगे, दो, तीन, चार, पाँच। अब लास्ट में देखिए धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा और लास्ट वाला फंदा भी हमारा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। सेम प्रोसेस हम रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी सेकंड रो कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतारने के बाद देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे बुनेंगे। तीन फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए ये देखिए जो ये धागा छोड़ा है इसके नीचे से ऐसे सिलाई ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। ये देखिए अब इस फंदे को सीधा बुनने के बाद देखिए इस धागे के अंदर से इस तरीके से सिलाई बाहर लाएंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट पांच फंदे सीधे आ जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे। पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए जो ये धागा छोड़ा है ना इसके नीचे से सिलाई ले जाएंगे इस तरीके से और इस फंदे को बुनेंगे इस तरीके से। देखिए अब देखिए जो ये धागा छोड़ा है इसके नीचे से फिर सिलाई को इस तरीके से बाहर लाएंगे और इन फंदों को स्लिप कर देंगे। अब नेक्स्ट हमारे पांच फंदे सीधे आएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच फंदे सीधे। फिर देखिए ये जो धागा छोड़ा है इसके नीचे से ऐसे सिलाई ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर देखिए ये जो फंदा सीधा बुना है इस धागे के ऐसे नीचे से बाहर लाएंगे इस तरीके से। देखिए फिर लास्ट में देखिए तीन फंदे सीधे आ जाएंगे और लास्ट वाला फंदा भी सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए बैक साइड से फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे हम बिना बुने उतारेंगे। एक, दो, तीन। तीन फंदे हमने बिना बुने उतारने हैं, धागा पीछे कर लेना है। एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने पांच फंदे बिना बुने उतारने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। धागा अपनी साइड करेंगे, पांच फंदे बिना बुने उतारेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड। फिर देखिए तीन फंदे हम बिना बुने उतारेंगे। लास्ट में भी हम तीन फंदे बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो, पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए जो ये धागा छोड़ा ना, इसके नीचे से ऐसे सिलाई ले जाएंगे और देखिए इस फंदे को बुन लेंगे इस तरीके से। फिर देखिए सिलाई को देखिए इस धागे के नीचे से ऐसे बाहर लाएंगे। फिर नेक्स्ट पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे। फिर देखिए जो ये धागा है इसके नीचे से ऐसे सिलाई ले जाएंगे और इस फंदे को बुन लेंगे। फिर देखिए सिलाई को देखिए इस धागे के ऐसे नीचे से बाहर लाएंगे। फिर नेक्स्ट हमने पांच फंदे सीधे बुनने, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर नेक्स्ट पैटर्न आ जाएगा। तो देखिए इस धागे के नीचे से ऐसे सिलाई ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर देखिए इस सिलाई को फिर इस धागे के नीचे से ऐसे बाहर ला जाएंगे। फिर नेक्स्ट पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे। फिर देखिए इस धागे के नीचे से ऐसे सिलाई ले जाएंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे इस तरीके से। देखिए फिर लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए एट्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने एट्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। तो देखिए बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो, अब नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। नाइन्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं आठ सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.